आज़ाद हुआ था? आज हम क्वेश्चन क्विज आपके साथ शेयर करेंगे। आप भी अपना कॉपी कलम खोलें और देखें कि आपका आंसर क्या रहता है। आइए क्विज की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत कर रहे हैं, देख रहे हैं फिजी देश कब आज़ाद हुआ था। ऑप्शन देख रहे हैं आपके पास है 11 अक्टूबर 1970, 10 अक्टूबर 1971, 10 अक्टूबर 1970 या इनमें से कोई नहीं। ये चार ऑप्शन आपके पास दिखाई दे रहे हैं, सही ऑप्शन को बता सकते हैं तो जल्दी से बताइए सही आंसर क्या होगा। चलिए इसका सही आंसर देखते हैं कि आखिर स्कोर कितना किसका रहता है। तो इसको सही करते हैं 10 अक्टूबर 1970, ऑप्शन नंबर ए को क्लिक करते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस क्वेश्चन को देख रहे हैं आपके पास क्या है कि फिनलैंड देश कब आज़ाद हुआ था। ऑप्शन देख रहे हैं आपके पास है 9 दिसंबर 1970, 8 दिसंबर 1917, 6 दिसंबर 1917 या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से बताइए कि सही आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर हम लगाते हैं 6 दिसंबर 1917, option number C is correct. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर जैसे ही आते हैं तो क्वेश्चन आपके पास है हंगरी देश कब आज़ाद हुआ था। तो आपके पास चार ऑप्शन को देख रहे हैं, सही ऑप्शन को चुनें कि आंसर सही आपका क्या होगा। तो सही आंसर को चुनते हैं 23 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी, option number A is right. ये आपको ये क्विज कर रहे हैं, आखिर आंसर क्या हो सकता है या आंसर आपका गलत भी हो सकता है। तो चलते हैं इसको नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। आपका ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट का, भारत देश कब आज़ाद हुआ था, कब स्वतंत्र हुआ था। चार ऑप्शन को देख रहे हैं, सही आंसर को बताएं सही आंसर क्या होगा। तो ये तो आप जान रहे हैं 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ये सही है, फिर भी इसको हम टेस्ट कर रहे हैं, क्विज खेल रहे हैं। तो नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। तो ये देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आ चुका है कि इटली कब आज़ाद हुआ था। ये चार ऑप्शन को देख रहे हैं, अंत में इनमें से कोई नहीं है। तो इटली कब आज़ाद हुआ था, तो सही आंसर को बताना है। तो 2 जून 1946 को हम क्लिक करते हैं। आप भी अपना ऑप्शन को लगाकर देखें कि सही आंसर क्या होगा। चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ गया कि कनाडा कब आज़ाद हुआ था। तो ये चार ऑप्शन को देख रहे हैं, अंत में है इनमें से कोई नहीं, तो तीन ऑप्शन को ही देखें। कनाडा देश कब आज़ाद हुआ था ये पूछा जा रहा है। तो आंसर हम लगाते हैं 1 जुलाई अठारह सौ सड़सठ, option number C. Option number C जैसे ही लगाते हैं तो उसके बाद करते हैं नेक्स्ट पर क्लिक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ जाता है, जर्मनी कब स्वतंत्र हुआ था। तो ये देख रहे हैं ऑप्शन आपके पास है, जल्दी से चुनें कि जर्मनी कब स्वतंत्र हुआ था। तो आंसर को लगाते हैं 23 मई उन्नीस सौ उनचास, option number C is right. देखते हैं कि आखिर सही आंसर क्या होता है। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, आप भी इसको देखें कि आपका आंसर क्या रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंगापुर कब आज़ाद हुआ था। ये चार ऑप्शन को देख रहे हैं, जल्दी से आंसर को चुने। सिंगापुर कब आज़ाद हुआ था, तो 9 अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को हम क्लिक करते हैं। आप भी अपना ऑप्शन को लगाएं कि सही आंसर आपके लिए क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपके पास, अफगानिस्तान कब स्वतंत्र हुआ था, जल्दी से बता सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपके पास रहा, अफगानिस्तान कब स्वतंत्र हुआ था, तो 18 अगस्त 1919 को हम टिक लगाते हैं। आप भी टिक लगाइए कि सही आंसर क्या होगा, ये पता नहीं है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। अल्बानिया कब स्वतंत्र हुआ था, चार ऑप्शन को देख रहे हैं तो जल्दी से बताइए कि आंसर आपका क्या सही होगा। तो अल्बानिया जो है वो देश कब आज़ाद हुआ था, 28 नवंबर 1912 को। ऑप्शन नंबर सी को हम क्लिक करते हैं। आप भी ऑप्शन को जल्दी से चुनें कि सही आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ गया कि अल्जीरिया कब स्वतंत्र हुआ था। ये चार ऑप्शन को देख रहे हैं तो अल्जीरिया जो देश है वो कब स्वतंत्र हुआ था, तो 2 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को हम क्लिक करते हैं। 2 जुलाई उन्नीस सौ बासठ तो इसमें है नहीं, लेकिन 22 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को क्लिक करते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर कि आंसर क्या कहता है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट का। ईरान कब स्वतंत्र हुआ था ये बताइए। तो ईरान जो देश है वो कब स्वतंत्र हुआ था, तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ उनासी को हम क्लिक करते हैं। प्यारे दोस्तों आप भी ऑप्शन को चुनें कि सही आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, पाकिस्तान कब स्वतंत्र हुआ था, तो आपको बताना है। हम आंसर को क्लिक करते हैं 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। आप भी बताएं कि सही आंसर आपका क्या होगा, तो क्लिक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, अमेरिका कब स्वतंत्र हुआ था, चार ऑप्शन को देख रहे हैं। तो अमेरिका के बारे में ये क्वेश्चन है, तो अमेरिका कब स्वतंत्र हुआ था, तो 4 जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर को हम क्लिक करते हैं। आप भी ऑप्शन को चुनें कि सही आंसर क्या हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को ये देख रहे हैं, बहुत ही अच्छी क्वेश्चन है कि चीन कब आज़ाद हुआ था, तो बता सकते हैं चीन की राजधानी कहाँ है, कमेंट करके अवश्य बताएं। तो चीन जो है वो आज़ाद हुए थे, तो कब आज़ाद हुए थे इसी के बारे में कह रहा है। तो 1 अक्टूबर 1950 को हम क्लिक करते हैं। आप भी ऑप्शन को चुनें और बताएं कि आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को जब देखते हैं कि बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ, तो बांग्लादेश 26 मार्च 1971 को हम क्लिक करते हैं, ऑप्शन नंबर सी। तो आप भी ऑप्शन को चुनें और सही बताएं कि आंसर आपका क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ गया, फ्रांस कब स्वतंत्र हुआ था, जल्दी से बता सकते हैं। हम आंसर को क्लिक करते हैं 22 सितंबर सत्रह सौ बिरानवे को। कहाँ है? ऑप्शन नंबर सी। क्या ये सही है या गलत है, आप भी अपना क्लिक को करें, आप अपना स्कोर को बनावें। नेक्स्ट पर क्लिक किए, क्वेश्चन नेक्स्ट आ गया, ऑस्ट्रेलिया कब आज़ाद हुआ था, तो ऑस्ट्रेलिया कब आज़ाद हुआ था, 1 जनवरी 1901। हम क्लिक करते हैं, आप भी लगाएं कि सही आंसर क्या होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आ चुका है कि मेक्सिको कब आज़ाद हुआ था। ये हम क्विज कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं कि देखें आंसर किसका क्या सही होता है, कितना स्कोर बनता है।
मैक्सिको कब आज़ाद हुआ था? तो 27 सितंबर 1821 को ऑप्शन नंबर ए को क्लिक करते हैं और नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। ब्राज़ील कब आज़ाद हुआ, ये नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। तो ब्राज़ील के बारे में कहा रहा है तो 7 सितंबर 1822 को हम क्लिक करते हैं, ऑप्शन नंबर सी। और नेक्स्ट पर हम क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बहरीन कब आज़ाद हुआ था? तो ये चार ऑप्शन को देख रहे हैं और बहरीन के बारे में आपको आंसर ढूंढना है। तो 16 दिसंबर 1971 को ऑप्शन नंबर सी को हम क्लिक करते हैं और आ जाता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, बेल्जियम कब आज़ाद हुआ था? और उसके पास ऑप्शन भी आपके पास आ गया है, तो सही आंसर को चुने बेल्जियम के बारे में। तो इसका आंसर लगाते हैं 21 जुलाई 1831 को ऑप्शन नंबर सी को हम क्लिक करते हैं। आप भी आंसर को चुन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोलीविया कब आज़ाद हुआ था? तो 6 अगस्त 1885 को हम क्लिक करें या 9 अगस्त उन्नीस अठारह सौ पचासी को। चलिए ऑप्शन नंबर सी को हम क्लिक करते हैं, आप भी अपना ऑप्शन को चुनें। आते हैं नेक्स्ट पर क्लिक किए, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, कंबोडिया देश कब आज़ाद हुआ था? ये चार ऑप्शन को देख रहे हैं, तो कंबोडिया देश कब आज़ाद हुआ था बताना है। आंसर हम चुनते हैं 9 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को, ऑप्शन नंबर सी को क्लिक करते हैं। आप भी ऑप्शन को चुनें और कमेंट अवश्य करेंगे कि आपका स्कोर क्या रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन को जैसे देखते हैं तो चिली देश कब आज़ाद हुआ था, ये क्वेश्चन पूछ दिया। तो चिली देश कब आज़ाद हुआ था ये तो मालूम नहीं है, लेकिन क्लिक करना है 18 सितंबर 1821 को। तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं 18 सितंबर 1821 को और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट में आ जाता है क्यूबा देश कब आज़ाद हुआ था। ये चार ऑप्शन में से चुनना है कि इसकी राजधानी कब हुआ था, कब ये स्वतंत्र हुआ था। तो 10 अक्टूबर 1868 को ऑप्शन नंबर सी को क्लिक करते हैं और क्या करेंगे, सी रिजल्ट पर हम क्लिक करेंगे और देखेंगे कि मेरा स्कोर क्या रहा। ये रहा स्कोर को आप देखें कि 26 में 22 हुआ, 4 गलत हुआ और the average score is 41% हुआ। तो आपका भी कितना सही हुआ कमेंट अवश्य करेंगे। अगर इसी तरह से और वीडियो चाहिए और क्वेश्चन चाहिए तो अभी कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह न्यू न्यू अपडेट पाने के लिए। Thank you.